हलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको पैरा वॉलिड बताऊंगा, पैरा वॉलिड के टाइप बताऊंगा, पैरा वॉलिड पर टेंजेंट की एक्वेशन क्या होती है, कंडिशन और टेंजेंसी क्या होती है, इन दोनों आर्टिकलों को मैं डिफाइन करूंगा, और फिर इस पर important जो question है वो बताऊंगा और कुछ 5 से 10 question multiple choice question भी लेकर आया हूँ, तो इसलिए ये वीडियो आज बहुत important होने वाला है, तो आपको पूरी वीडियो एक तरफ से देखनी है, तभी आगे के MCQ question समझ मैंगे कि जब आप पूरी वीडियो को देख लेंगे, ठीक है, तो चलिए आज हम बता रहे हैं आपको paraboloids, paraboloids की equation क्या है, इसका diagram कैसे बनता है, ये symmetrical किसके होती है, और इसके type क्या क्या होते हैं, तो आज मैं सब बताने वाला हूँ, paraboloid की जो equation होती है वो ये होती है, ax square plus by square equal to 2z, होती और भी है, मैं पहले इसी को बता रहा हूँ, इसको हम जादा यूज करेंगे, इस equation में x और y की power even है, इसलिए जो curve बनेगी, वो symmetrical about z axis के होगी, इसको हम ऐसे भी लेख सकते हैं, ax square plus bz square equal to 2y, या ay square plus bz square equal to 2x, तो ये तीनो टाइप हैं, इनको हम कैसे भी लिख सकते हैं, लेकिन जादा तर हम इसको use करते हैं, तो चलिए इसे न लिख कर इसको ही लेके चल लए है, कि ये para valid की equation होती है, किसकी होती है, para valid की, और मैं इसे लिख रहा हूँ, यहाँ पर ax square plus by square equal to 2z, आईए इसकी para valid का diagram कैसा होता, सेम para valid जैसा ही होता है, ये x-axis, y-axis और z-axis, x और y की power even हैं, तो curve किधर से बनेगी? z-axis से, और center से होकर जाएगी, क्योंकि x, y, z की जगे पर 0 रखूँ, तो किस से पास होगी? origin से, अगर आपको diagram बहुत अच्छी तरह देखना है, तो मेरी playlist देखे, curve tracing, उसमें मैंने एक-एक point अच्छी तरह से दिखाया है, ठीक है? तो इसकी ऐसी figure बनेगी, इस पर का, इसको मैं थोड़ा draw करें देता हूँ, ये बनेगी बस, तो figure से कोई मतलब नहीं है, आपको ये आना चाहिए, कि यहाँ अगर quadratic equation है, तो Z linear है, कहने का मतलब, 2 quadratic में होंगे, तो 3 लीनियर में होगा, अब इसके type क्या होते हैं? वो देखते हैं, पहला type है, Allipatic Parabolid, इसमें क्या होगा, if, यदि, A equal 1 upon A square, B equal 1 upon B square, और दोनों positive हो, अर्था दोनों same sign हो, तो ये equation बनती है, x square upon a square plus y square upon b square equal to 2z दूसरी equation एक type हो गया इसका second type hyperbolic होता है इसमें क्या होता है if a equal to 1 upon a square तो b equal to minus k 1 upon b square अर्था opposite side होती है या opposite sine कहलो तो ये equation बनती है x square upon a square minus y square upon b square equal to 2z तो parabolic की equation क्या होती है ax square plus by square equal to 2z यहाँ x और y की power even है इसलिए curve symmetrical होगी about z axis और origin से जाएगी ठीक है तो ये इसकी curve बनती है इसके two type होते है allipatic, parabolid और hyperbolic ये तो सिर्फ ellipse जैसा ही हो गया allipatic ellipse क्योंकि दोनों project में ellipse ही तो है और यहाँ minus आ गया तो ये hyperbolic में change हो गया अब मैं इसकी आपको tangent के लिए equation define कर रहा हूँ वैसे parabola की equation ये घोती क्या है equation of parabola at tangent alpha, beta, gamma तो ये equation बनती है a alpha x, b beta y इस 2z को gamma plus z अब इसको मुझे proof करके दिखाना है जैसे मैं proof करूँगा ना उसी base पर में question solve करूँगा जो हर साल exam में आते रहते हैं ठीक है चलिए मैंने question लिख लिए है किस प्रकारी आड़ी के लिए आ सकता है to find the tangent plane at alpha, beta, gamma to the paraboloids ax square plus by square equal to 2z तो चलिए solution करते हैं equation of paraboloid ax square plus by square equal to 2z at alpha, beta, gamma alpha, beta, gamma पे रखेंगे तो a alpha square b beta square equal to 2 gamma यह मैंने second equation माले अब tangent line बनानी है तो हम line बनाएंगे now equation of line passes alpha, beta, gamma and dcs are l, m, n तो x minus alpha upon l y minus beta upon m z minus gamma upon n equal to r से यह मैंने line माल ली है यहां से मुझे x, y, z की value निकाल ली है कैसे इसको और इसको बरावर रखें x minus alpha upon l equal to r x minus alpha l r this implies x equal to alpha plus l r similarly y equal to beta plus m r और z equal to gamma plus n r यह x, y, z की value यहां रख दीजिए तो क्या लिख रहा हूँ इसके लिए this point lie on a x square plus b y square equal to 2 z रखिए तो a x की जगे पर आप रखेंगे alpha plus l r का whole square b beta plus m r का whole square equal to 2 z z की जगे पर कितना रखेंगे 2 gamma plus n r इसे खोलिए a alpha square plus l square r square plus 2 alpha l r plus b beta square plus m square r square plus 2 beta m r equal या इधरी लिए या equal कर लीजिए 2 gamma plus 2 n r अब मुझे क्या करना है r square के coefficient एक जगे r के coefficient एक जगे और जो constant बचेंगे उन्हें हम एक जगे कैसे यहां से r square का coefficient आएगा a l square a l square यहां से b m square बाहर r square 2 r का coefficient ले लीजिए 2 और r का coefficient यहां a alpha m पिलस b beta m और 2 r इधर लिया तो minus के n इधर ले लो पिलस क्या बचा यहां पर a alpha square constant यहां b beta square constant और यह बचा 2 gamma इधरी ले आई है इसे minus के 2 gamma तो यह 0 हो गया अब मैंने यहां क्या देखा इसकी value कितनी है 2 gamma अगर यहां 2 gamma रख दी जाए तो यह 0 हो जाएगा तो क्या बचा r square a l square पिलस b m square पिलस के 2 r a alpha l पिलस b beta m minus n equal to 0 कहां से आया by second अब इसका एक root 0 आएगा which is quadratic equation में लेक रहा हूँ which is quadratic in r and one root is 0 कैसे आएगा अगर इस में से मैं r कोमल ले लूँ तो r बरावर क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा so that the coefficient of 2 r is 0 तो 2 r का coefficient a alpha l b beta m minus n equal to 0 अभी तो मुझे और हल करना है यहाँ l की value m की और n की value में कैसे निकालू या इसको और इसको बरावर रखते हैं तो x minus alpha upon r l गया इधर r आ जाएगा इधर और l पहुन जाएगा इधर तो l की value यह हो गई तो यहाँ a alpha x minus alpha upon r b beta m के लिए लिखूंगा y minus beta upon r n के लिए z minus gamma upon r equal to 0 r किस में चला गया जीरो में तो यहाँ बचा a alpha x minus alpha b beta y minus beta equal to z minus के gamma यह इधर z minus के gamma पिलस में जाएगा क्योंकि minus है तो इधर गया पिलस में अब मुझे यह अलग-अलग solve करना है इसमें multiply करिए केवल a alpha x b beta y फिर क्या बचा minus के a alpha square minus के b beta square equal to z plus z minus gamma आईए इसे अब आगे solve करते हैं बस थोड़ा सा यहाँ मिटा दीता हूँ तो a alpha x पिलस b beta y minus इधर ले जाएए तो a alpha square पिलस b beta square पिलस के z minus gamma इसकी जगे पे आप क्या रख सकते हैं यहाँ से 2 gamma किलिया तो a alpha x b beta y equal to 2 gamma plus z minus gamma तो a alpha x b beta y equal to gamma plus z यह इसकी tangent की equation मैंने define की है प्रूफ करने को कभी कभी आजाती है BSE में अब इसे मैं short root बता रहा हूँ कैसे अब यह देखे यही तो question था a x square plus b y square equal to 2 z तो tangent पे हम कैसे लिखेंगे इसको alpha into x कर देंगे इसको beta into y और यह 2 z है z plus z 2 z हो गया 1 z को z और 1 z को gamma यही equation आ गए अब में एक नई बात बताओ ऐसा question होता 3 x square plus 4 y square equal to 7 z तो tangent की equation आप कैसे बनाएंगे लेकिन यहां तो 7 z है मुझे बनाना है 2 z तो कैसे कर सकता हूँ 3 x square plus 4 y square 7 upon 2 into 2 z 2 की divide 2 की multiply अब इसे ऐसे कैसे तोड़ोगे 3 alpha x 4 beta y 7 upon 2 gamma plus z हो गया answer अगर यहां 7 की जगे पर 8 z होता तो आप 4 बाहर 2 z और 2 z को फिर कैसे लिख देते gamma plus z तो ऐसे तो मैं question में बताऊँगा आपको जो बहुत important है अब हम लेके चलते हैं condition of tangency ठीक है इस article को देखिए यह important article है हम एक बात बता रहा हूँ मैंने यह पूरी 3D पूरी 3D solve की है playlist में आप देखेंगे या तो आप 3D की playlist देख लें उसमें मिल जाएंगे वरना मैंने topic by topic playlist बनाई है direction result, direction cosine की playlist plane की पूरी playlist state line की, sphere की cylinder की, conicoid की तो आप पूरा देख सकते हैं और जो दूसरी book है differential equation and matrix उसकी भी मैंने पूरी playlist बनाई है matrix की एक थरफ बनाई है और उसकी differential equation की एक थरफ बनाई है तो आप पूरी playlist देखेंगे तो आप अपने घर पर ही पूरा math तो first class कर सकते हैं ठीक है, अगर कोई topic आपको नहीं मिलता है तो उस topic के साथ आप BSC coaching अलीगर जोड़ दें तो वो topic सबसे पहले निकल के आएगा तो चलिए इस article को proof करते हैं to find the equation when the plane LX plus MI plus NZ equal P become A tangent at point alpha beta gamma to the parabola AX square plus BY square equal to 2Z तो condition of tangency का article बहुत important होता है, देखिए तो equation of parabola क्या है AX square BY square equal to 2Z equation fast at alpha beta gamma तो यह A alpha I square B beta I square equal to 2 gamma जरूवत पढ़ेगी इसलिए मैंने यह लेख दी Now equation of plane क्या दे रखा है? LX plus M Y plus NZ equal P अब हमें जो parabola की equation है इसे tangent पर कैसे निकालते हैं? इसलिए तो प्रूफ किया है तो यहाँ direct लिखूँगा equation fast at tangent तो यह क्या बनती है? A alpha X B beta Y equal to gamma plus Z A alpha X B beta Y minus Z equal to gamma हमने यहाँ क्या देखा? equation third और fourth दोनो tangent plane की equation है इसलिए दोनो same represent करेंगी और जब same represent करेंगी तो हम parallel condition लगा सकते हैं ठीक है? तो मैं लिख रहा हूँ equation third and fourth same represent जब यह दोनो same represent करेंगी तब X का coefficient A alpha upon यहाँ X का coefficient L ऐसे ही B beta upon M ऐसे ही Z का coefficient यहा minus 1 upon N equal to यहाँ gamma upon P मैंने क्या किया? यहाँ X,Y,Z के coefficient उपर upon X,Y,Z के coefficient नीचे अब हम कैसे निकालेंगे इसको और इसको और इसको बराबर रखे alpha की value इसको फिर इसके साथ beta की value इसको इसके साथ तो gamma की इस प्रकार हम alpha, beta, gamma की value निकाल सकते हैं इसे और इसी बराबर रखेंगे तो alpha equal minus l upon an आएगा इसको और इसको बरावर रखेंगे तो beta equal minus m upon bn आएगा इसको और इसको बरावर रखेंगे तो gamma equal to minus kp upon n आएगा अब तुम्हें एक बात बताओ 100% important वो आपसे पैरा वॉलिड के लिए pole पूछे क्या पूछे? pole तो इनी को हम pole कहते हैं अगर वो center पूछे है पैरा वॉलिड के लिए तो ये coordinate होते हैं center के तो pole में लिखे देता हूँ अलग से ये rough है article में नहीं है तो minus l upon an minus m upon bn minus p upon n इस पैरा वॉलिड के लिए ये pole कहलाते हैं तो ये अलगा article में नहीं है मैंने आपको समझा दिया है अब ये जो point है ये lie करेंगे equation second को ठीक है condition of tangency बनानी है न तो ये point the alpha भी the value ऐसे लिखे देता हूँ the value of alpha beta gamma lie on second second equation कौन सी है a alpha square b beta square equal to 2 gamma alpha की जगे पे रखिये a l square upon a square n square b m square upon b square n square gamma की जगे पे minus के 2p upon n solve करिए l square upon a square n a से एक कट गया n square plus m square upon b n square इधर ले आईए 2p upon n equal to 0 पूरे में n square की multiply कर दो तो यहाँ l square upon a plus m square upon b plus k 2n p equal to 0 यही condition of tendency है तो आपको पहला lecture अगर देखेंगे तो वहाँ मैंने कौनी कौइड में कौनी कौइड और ellipsoid दोन के लिए बताए थे same वोई प्रोसिज मैंने यहाँ अपनाया है पैरा वॉलिड में तो चलिए पहले मैं इस पर based important जो question है उन्हें दूँगा और फिर multiple choice question जो बनाई है मैंने उन्हें अलग से रख कर उन्हें समझाऊँगा इसलिए यह वीडियो very very important होने वाला है question number first देखिए इसका मतलब है जो पैरा वॉलिड है वो किन पॉइंटों पे टच कर रहा है और वो पॉइंट जो निकलेंगे वो क्या कहलाते हैं point of contact तो टच करने की जो प्रोसिज के लिए आप वो भी बताऊंगा और point of contact भी निकालूंगा चलिए equation यह दे रखी है of parabola x square minus 2y square equal to 3z पहले इसे set करते हैं तब x square minus 2y square equal to 3 upon 2 into 2z अब मैं इसको निकाल रहा हूं at tangent point tangent के point माल लिए alpha, beta, gamma माल लो तो यह equation बनेगी इधार alpha x minus के 2 beta y 3 upon 2 यह बनेगा gamma plus z अभी बताया था article में डारेट कर रहा हूं यहां तर तो alpha x minus 2 beta y minus 3 upon 2z equal to 3 upon 2 gamma यह equation मैंने first माल ली and इसे first माल लीजिए यह second and equation first at alpha, beta, gamma केवाल alpha, beta, gamma पे रख रहे हैं तो इसको रखिए alpha square 2 beta square equal to 3 gamma बस इसके बाद क्या करना है यह equation tangent plane की बना दी और यह already tangent plane दे रखी है ठीक है and क्या दे रखी है equation 2x minus 4y equal to minus 3 इसे 4 मान लीजिए तो यह equation भी tangent plane यह equation भी tangent plane तो यह same represent कर रहे हैं तो आप लगाएंगे parallel condition तो यहाँ x का coefficient कितना इधर देखिए alpha मैं यह लेखे देता हूँ second and fourth are same represent इसी लिए यहाँ x का coefficient alpha upon 2 y का coefficient minus k2 beta upon minus 4 z का coefficient minus 3 upon 2 upon यह minus 1 rhs में 3 upon 2 gamma यहाँ minus के 3 इसको और इसको बराबर लेंगे पहले तो यह कट गया minus से minus इसकी इसमें multiply करेंगे तो alpha की value 3 यह भी कट गया इससे यह कट गया 2 बार अब 2 की इसमें multiply करेंगे तो beta की value 3 यह भी 3 y 2 यह भी 3 y 2 यह दोनों कट गये यह इधर गया gamma की value minus 3 यह alpha बीटा गामा ही point of contact कहलाएंगे लेकिन कब अगर यह point इस equation को satisfy कर दें तो हम दावे के साथ कहेंगे कि यह equation touch कर रही है इस पेरा बॉलिट को clear? सबसे पहले जो मैंने यह pole निकाले हैं मैंने pole बताया था यह pole कहलाते है point of contact भी कहलाते है coordinate center के भी कहलाते है करते हैं तो करते हैं तो lie on third तो यहाँ alpha की value रखेंगे 3 ती या 9 यहाँ 3 ती या 9 नौ दूनी 18 कितने बचे? माइनस के 9 देखते हैं है गामा की value रखने पर माइनस 9 आती है के नहीं? रखिये यहाँ तो माइनस के 9 इसका मतला इसको यह satisfy कर रहा है इसी लिए ये plane इस पेरा वॉलिड को दावे के साथ तच कर रहा है और point of contact भी यही हुए point of contact 3, 3, माइनस 3 किलियर समझ गए? चलिए तो next question की तरह मुरते हैं find the equation of tangent plane to the surface ये दे रखा है बस tangent plane की equation बनानी है चलिए तो क्या दे रखिया equation? 2x square 5y square इसको लिख सकता हूँ 5 into 2z के लिए लिख सकते हैं 2z ही बनाना होगा क्योंकि पेरा वॉलिड में 2z होता है अब इसे मैं लिख रहा हूँ at tangent point alpha beta gamma तो ये बन गया 2 alpha x minus 5 beta y into gamma plus z अब alpha beta gamma की जगे पे क्या रखोगे? already दे रखा है तो यहीं लिखे देता हूँ 5 minus 2 3 तो यहाँ alpha की जगे पे 5 रखोगे तो 10x beta की जगे पे minus 2 रखोगे पिलस के 10y gamma की जगे पे 3 पिलस z तो 10x पिलस 10y इधर minus के 5z equal to यहाँ 15 पूरे में 5 की डिवाइड कर सकते हैं तो 2x पिलस 2y minus z equal to 3 यह tangent plane की equation हो गई clear हो रहा है ना? तो चलिए मैंने कुछ important question जो लगवाग इस topic से relation संबंद रखते थे वो मैंने mc की इसमें रख लिये हैं और यह question important है जो चलिए पहला question देखते हैं if the plane 8x minus 6y minus z equal to 5 question number 1 में यह दे रखा है 8x minus 6y minus z equal to 5 touch the parabola parabola क्या दे रखा है? x square upon 2 y square upon 3 equal to z अर्था 3x square minus 2y square equal to 6z then the point of contact अर्था जिन पॉइंटों से यह touch करेगा वही वास्तम में point of contact कहलाते हैं तो कैसे निकालेंगे इनमें कौन सा सही है? देखते हैं इस equation को इसे first माल लीजिए इसको रखिए at tangent alpha, beta, gamma तो यह बन गया 3 alpha x minus के 2 beta y इसको लिख सकता हूँ 3 क्या बचा है यहां 2z और 2z को z plus gamma तो 3 alpha x 2 beta y minus 3z equal to 3 gamma हमने यहां क्या देखा? first और second same represent कर रहे हैं तो first and second same represent इसका मतलब x का coefficient 3 alpha upon 8 यहां minus k 2 beta upon minus 6 यहां minus 3 upon minus 1 यहां 3 gamma upon 5 यह कट गए यह भी कट गए और यह के बार कट गया? 3 बार इसको और इसको बरावर लेंगे तो alpha equal to 8 इसको और इसको बरावर लेंगे 3, 3, 9 beta equal to 9 इसको और इसको बरावर लेंगे 3, 3, 3 तो gamma equal to 5 8, 9, 5 कौन सा सही है 8, 9, 5 D is the right answer अभी हम कैसे करें दावे के साथ के ये वास्तम में सही है चेक करके बताऊं तो चलिए इस equation को alpha, beta, gamma पे रखिए तो 3 alpha square minus 2 beta square equal to 6 gamma यदि ये point इसको satisfy करते हैं तो मैं दावे के साथ कहूंगा कि ये जो plane है para wallet को इन point ओं पर touch कर रहा है clear? तो रखते हैं यहाँ 8, 8, 64 minus 9, 81 equal to 6, 35 हल करिए 3, 4, 12 3, 18 और 11 2, 1, 2, 2, 2, 8, 16 कितने बचे? 30 ही बचे इसका मतला answer सही है तो next question लेखते हैं question number 2 देखिए the condition that the plane LX plus MI plus NZ equal P may be tangent to the para wallet ये तो मैंने अभी proof कराया था article क्या होता? L square upon A plus M square upon B plus 2NP equal to 0 this is the right answer अभी proof कराया है equation of tangent plane to the surface इन point ओं पर इन में से कौन सी tangent plane की equation होगी? वो देखते हैं चलिए पहले इस equation को लिखते हैं ये तीसरा question है 2X square minus 5Y square equal to 10Z at 5 minus 2 3 इसे में ऐसे भी लेख सकता हूँ minus 5Y square equal to 5 into 2Z ये बन गया 2 alpha X 5 beta Y 5 gamma plus Z का ये पर निकाल दी आया alpha beta gamma पर तो 2 alpha X 5 beta Y Z को इधर ले आचा हूँ रहने दो चलो direct value रखो अब alpha की जगे पर 5 रखेंगे तो 10X beta की जगे पर या minus 2 रखेंगे plus के 10Y 5 gamma की जगे पर 3 plus Z 5 की डिवाइड कर दो तो 2X plus 2Y equal to 3 plus Z देख लीजिए कौन सा आंसर सही है C is the right answer एक और है fourth question ये दो plane दे रखे हैं आर दा conjugate diametral plane इसी topic में है मैं next वीडियो में बताऊँगा इस article को planes of the para wallet दे रखा है तो L L dash upon A plus M M dash upon B equal to क्या होगा 0, 1, 2C या कोई सावी नहीं तो मैं प्रूफ कराऊंगा इसका आंसर 0 आता है के लिए करें प्रूफ करूब यहीं नहीं नहीं करदा दो आक दो रहागा है झाल झाल